दोस्तों, अगर आप भी अपना फेसबुक अकाउंट permanently delete करना चाहते हैं, चाहे रीजन जो भी हो, आज के इस वीडियो में आपको step by step live proof के साथ दिखाऊंगा कि कैसे आपको अपना फेसबुक अकाउंट permanently delete करना है। सो वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान से देखते रहिएगा। इसके लिए चलिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन की तरफ।
तो इसके लिए सबसे पहले आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करके यहाँ पर फेसबुक में लॉगिन हो जाना है। इसके बाद राइट कॉर्नर में जो थ्री लाइन मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे और आपको सेटिंग के अंदर जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास सेटिंग आ गया है। सिंपली आपको सेटिंग पर क्लिक करना है। इसके बाद पर्सनल एंड अकाउंट इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का। तो यहाँ पर आपको एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर एडिट करेंगे इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं दो ऑप्शन मिल रहा है, deactivation account and delete, delete account. तो आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ से कंटिन्यू करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीशन, तो आपको फिर से यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर से फिर से एक बार क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको डिलीट करने से पहले आप इन सबको पढ़ लीजिए। अगर इन सब से आप एग्री हैं आपका सब कुछ डिलीट हो जाएगा। तो आप अगर इन सब से एग्री हैं तो डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पर डिलीट अकाउंट पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। जो भी आपके फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको यहाँ पर इंटर कर लेना होगा। तो मैं यहाँ पर पासवर्ड इंटर कर लिया। इसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन होके आएगा। यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक करना है। इससे पहले आपको यहाँ पर पढ़ लेना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। तो आपका यहाँ पर परमानेंटली अकाउंट डिलीट होने वाला है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर आप 30 दिन तक के अंदर अपना अकाउंट फिर से लॉगिन नहीं करते हैं तो आपका ये अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पर सिंपली आपको लॉगिन नहीं करना है, 30 दिन तक का आपको सिंपली वेट करना है। इसके बाद आपका अकाउंट permanently delete हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा, लेकिन आपको अभी 30 दिन तक का वेट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ आपको मिल रहा है।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि फेसबुक अकाउंट को डिलीट करना कितना आसान है। I hope कि इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो पूरा एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।